तो देखिए कितनी लाजवाब ये हमारी recipe तैयार हो गई है। तो ये recipe बहुत ही टेस्टी बनती है अगर इस तरीके से आप बनाएंगे। तो हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो यहाँ मैं देखिए एक patta गोभी ली हूँ और उसे मैं इस तरीके से कट कर रही हूँ। तो आज मैं बताऊँगी देसी तरीके से पत्ते गोभी को कट करना, जिससे आपको चाकू से भी नहीं कट करना होगा और बहुत ही आसानी से कट कर लेंगे। तो इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में देखिए मैंने काट के रख ली हूँ। अब लेंगे एक गिलास और जो धार वाली गिलास होती है थोड़ा, उसी से इसे हमें काटना है। तो देखिए अभी फटाफट से ये कितना जल्दी कट जाता है। तो देखिए कितना बारीक कट गया है। तो अगर आप इसका भजिया बना रहे हैं पत्ते गोभी का, तब भी इसी तरीके से काट के और रख सकते हैं। तो मैं ये काट के रख ली हूँ। अब चलो इसे बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ ली हूँ मैं एक कढ़ाई और उसमें डालूँगी दो से तीन चम्मच सरसों का तेल और यहाँ ली हूँ मैं तीन सूखी लाल मिर्ची। तो इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। अब यहाँ ली हूँ मैं आधा चम्मच राई दाना, इसे भी डाल दी हूँ और थोड़ा सा मैं डाल देती हूँ इसमें कड़ी पत्ता। तो इसे मैं तड़कने दूँगी। उसके बाद इसमें डालूँगी मैं ये चार मीडियम साइज़ के आलू कटे हुए। तो इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में मैं काट के ली हूँ। आप चाहें तो अपने हिसाब से लें, लेकिन इस सब्ज़ी में थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में कटे रहते हैं आलू, तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो एक मिनट के लिए मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी ये कटे हुए पत्ते गोभी। तो अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा और इसी सब्ज़ी की रोज़ डिमांड होगी बनाने की। तो अब मैं इसमें डालूँगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए, तो बड़े-बड़े टुकड़ों में मैं काट के ली हूँ। और एक कप मैं डालूँगी इसमें हरे मटर। तो इससे बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी, ज़रूर से इसमें ऐड करें। स्वाद के हिसाब से इसमें मैंने नमक डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें डालूँगी मैं लाल मिर्ची पाउडर। आप चाहें तो हरी मिर्ची का भी यूज कर सकते हैं, मैंने लाल मिर्ची ही इसमें ऐड की है। और थोड़ा सा इसमें डालूँगी मैं हल्दी पाउडर। बहुत ही चटपटा बन के रेडी होता है हमारा ये पत्ते गोभी का सब्जी और बहुत ही कम मसालों में फटाफट से चाहें तो इसे तैयार कर सकते हैं, कोई मेहनत नहीं है इसमें। तो अच्छे तरीके से सब मिक्स कर देंगे। उसके बाद मैं इसका ढक्कन लगा के रखूँगी पकने के लिए। तो देखिए चार से पाँच मिनट बाद पत्ते गोभी ने बहुत सारे पानी छोड़ दिए थे और सब्जी हमारी बहुत ही जल्दी रेडी हो चुकी है बनके। तो इसे मैं रखूँगी स्लो आंच पे पाँच मिनट के लिए भी, थोड़ा बहुत इसमें जो पानी है अच्छे से सूख जाए और सब्जी अच्छे से भुन जाए।
तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। तो इसमें मैंने डाल दिया है हरा धनिया और इसे मैं अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, देखने में लग रही है ना टेस्टी। तो इस बार आप मेरे बताए हुए तरीके से बनाएँ तो बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होगा। तो अब मैं इसे डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी ये हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो इसे आप अगर पूरियों के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। पूरी और पराठे के साथ ही ज़्यादा अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। तो ज़रूर से एक बार ट्राई करें और हमें ज़रूर बताएं कमेंट में कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी। तो हमारी ये recipe आप लोग को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और एक लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो मिलते हैं अगली recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।